आज घोषणा पत्र जारी नहीं करेगी BJP. आज घोषणा पत्र जारी करना था, लेकिन BJP प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने यह बयान दिया है कि आज घोषणा पत्र जारी नहीं किया जाएगा। लता मंगेशकर जी का आकस्मिक निधन हो गया है, इसी वजह से आज जो शोक विषय है, ये शोक का विषय है, इसलिए घोषणा पत्र आज BJP जारी नहीं करेगी। ये बात स्वतंत्र देव सिंह ने कही। ये देश के लिए अपूर्णीय क्षति है, इसलिए घोषणा पत्र का कार्यक्रम स्थगित किया जाता है। आज चुनावों के लिए घोषणा पत्र जारी होना था, लेकिन इस बीच जैसे ही स्वर कोकिला के निधन की बात सामने आई तो अब उत्तर प्रदेश में BJP प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने बयान जारी करते हुए ये साफ कर दिया है कि आज घोषणा पत्र जारी नहीं किया जाएगा। देश के लिए शोक का विषय है, ये क्षति अपूर्णीय है जिसे पूरा नहीं किया जा सकता। स्वर कोकिला शांत हुई है और इस अपूर्णीय क्षति के चलते पूरा देश गमगीन है और इसीलिए घोषणा पत्र का कार्यक्रम स्थगित किया गया है। ये BJP प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने अपने बयान में कहा। अगली तिथि की घोषणा जल्द ही की जाएगी। अभी ये भी नहीं बताया गया है कि घोषणा पत्र कब जारी होगा। लता मंगेशकर जी का निधन अपूर्णीय क्षति पूरे देश के लिए। चलिए, तो इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ अंकित श्रीवास्तव, ब्यूरो चीफ उत्तर प्रदेश से जुड़ चुके हैं। अंकित जी, फिलहाल जिस तरीके से आज घोषणा पत्र जारी होना था, अब शोक का विषय है, इसलिए घोषणा पत्र भी जो है उसको स्थगित कर दिया गया है। इस कार्यक्रम को दोबारा आगे की अभी कोई डेट भी नहीं दी गई है। क्या कुछ अहम जानकारी?
देखिए मुस्कान, पहले से ही संकल्प पत्र जारी करने की डेट निर्धारित की जा चुकी थी और आज केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah भी यहां पर पहुंचे हुए थे, लेकिन अचानक सुबह 8 बजे स्वर कोकिला लता मंगेशकर का निधन हो गया, जिसके चलते भारतीय जनता पार्टी ने अपने लोक संकल्प कल्याण पत्र जारी करने की तिथि को पोस्टपोन कर दिया है। इसकी जानकारी भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने दी है। उन्होंने कहा है आज देश के लिए शोक का विषय है, यह देश के लिए अपूर्णीय क्षति भी है, इसलिए घोषणा पत्र का कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया है, अगली तिथि की घोषणा की जाएगी। जिस तरह से कयास लगाए जा रहे थे कि आज भारतीय जनता पार्टी का संकल्प पत्र जारी होगा, उसमें कई लोक लुभावन वायदे किए जाएंगे, कई वायदे जनता से किए जाएंगे, क्योंकि कई लोगों की उम्मीद थी। हो सकता है कि आज संकल्प पत्र में बिजली माफी को लेकर भी बड़ा ऐलान किया जा सकता था, किसान ऋण को लेकर भी काफी उम्मीदें लगाई जा रही थी, नौकरी को लेकर भी काफी उम्मीदें लगाई जा रही थी, क्योंकि विपक्ष लगातार निशाना साध रहा था कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में युवाओं को नौकरी नहीं मिली है, बेरोजगारी ज्यादा बढ़ी है। इन सब मुद्दों को आज संकल्प पत्र में रखा जाना था, लेकिन निधन के चलते इस कार्यक्रम को स्थगित कर दिया गया है। अगली डेट जल्द ही बताई जाएगी। मुस्कान।
अंकित जी, क्या कोई कयास लगाए जा रहे हैं, कोई चांसेस कि कब तक ये घोषणा पत्र दोबारा जारी हो सकता है, अब आगे जारी होगा, क्योंकि स्थगित किया गया है और राष्ट्रीय शोक की भी घोषणा जो है वो हुई है, तो क्या कुछ अहम जानकारी आगे कब तक ये जारी हो सकता है घोषणा पत्र?
2 दिन का राष्ट्रीय शोक घोषित कर दिया गया है और भारतीय जनता पार्टी ने आज संकल्प पत्र का जो कार्यक्रम है वो स्थगित किया है। जल्द ही 1-2 दिन में इसकी तारीख घोषित की जाएगी, क्योंकि पहले चरण का जो मतदान है वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में होना है और 10 फरवरी को पहले चरण का मतदान है। ऐसे में जल्द ही इसकी घोषणा होगी, क्योंकि मतदान से पहले ही जनता तक भारतीय जनता पार्टी को अपना मैसेज पहुंचाना है, इसलिए वो जल्दी अपने संकल्प पत्र की घोषणा करेगी। आज क्योंकि स्वर कोकिला भारत रत्न से सम्मानित लता मंगेशकर जी का निधन हुआ है, जो कि वाकई में देश के लिए अपूर्णीय क्षति है। सभी लोग अपने अपने स्तर से शोक व्यक्त कर रहे हैं। उनका जो निधन हुआ है उससे काफी क्षति हुई है, जिसको लेकर भारतीय जनता पार्टी ने संकल्प पत्र का जो कार्यक्रम है वो स्थगित किया है और जो पार्टी के जो कार्यक्रम है वो जारी रहेंगे। कुल मिला के हो सकता है कि 1 से 2 दिन में भारतीय जनता पार्टी दोबारा ये संकल्प पत्र जारी करे, क्योंकि 10 फरवरी से पहले संकल्प पत्र जारी करना होगा, इसलिए ये डेट हो सकता है कल या परसों हो सकती है।
ठीक है अंकित जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम अहम जानकारी के लिए। तो स्वर कोकिला लता मंगेशकर जी का निधन, दुनिया को अलविदा कह दिया है उन्होंने और इसी वजह से BJP ने भी ये बड़ा बयान, बड़ा ऐलान करते हुए घोषणा पत्र का कार्यक्रम स्थगित कर दिया है। अगली तारीख की घोषणा जल्द ही की जाएगी। फिलहाल गमगीन है पूरा देश और 2 दिन के राष्ट्रीय शोक के चलते ये जो कार्यक्रम है वो स्थगित किया गया है। प्रधानमंत्री शाम 4:30 बजे जो है वो श्रद्धांजलि एक बार फिर से देंगे। संकल्प पत्र जो है BJP का वो यूपी में जारी नहीं होगा। 92 साल की उम्र में स्वर कोकिला लता मंगेशकर ने दुनिया को अलविदा कह दिया है। एक मिडिल क्लास में जन्मी थी स्वर कोकिला और जिस तरीके से उनका आज निधन हुआ, ये वाकई देश के लिए अपूर्णीय क्षति जो कभी पूरी नहीं हो सकती है।
साल के 365 दिन, 24 घंटे और सातों दिन हर हालात, वाकयात की, हर खबर की, हर दस्तक को देखने के लिए ANB news के यूट्यूब चैनल को करें सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को करें फॉलो। उठाइए रिमोट और जुड़िए ANB news के साथ। टाटा स्काई चैनल नंबर 1927 और एयरटेल चैनल नंबर 356 पर। अब ANB news Jio TV, Mobi app, Airtel Xstream OTT, Instagram, Twitter, Google Play और ऐप स्टोर पर भी अवेलेबल है। ANB news, आपकी बुलंद आवाज, आपकी बात।